अरे फ्रैंकलिन बेटा कुछ खाने को लाई हो क्या?
अरे आंटी जी सॉरी, मैं शिनचैन के लिए लेकर आया हूँ, मैंने भी कुछ नहीं खाया तब से। इसमें को शिनचैन के सामने झूठ बोलना पड़ा, नहीं तो वो ना खाना नहीं खाता। अरे सर प्लीज यार कुछ काम दे दो, मेरा भाई भी बहुत दिनों से भूखा है, मैं भी बहुत भूखा हूँ, प्लीज कुछ काम दे।
और थोड़ा हुलिया ठीक करके आइयो, कपड़े ढंग के पहन कर आइयो।
यार चाहे मैं दो तीन दिन भूखा रह लूंगा, लेकिन यार शिनचैन की पढ़ाई नहीं छोड़ूंगा।
फ्रैंकलिन भैया मैं बहुत ज्यादा पैसे कमाऊंगा फिर।
अरे शिनचैन भाई फिर तो मैं तो राजकुमार बन के रहूंगा यार।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं आपको पूरा राजा बना के रखूंगा। अरे बेबी फिर मैं तुम्हें छोड़ के चले जाऊंगी।
भाई मैं जाऊंगा तो कहाँ जाऊंगा?
अरे फ्रैंकलिन भैया आप कहीं पर भी जाओ, अपना सामान उठाओ और यहाँ से निकलो।
Shinchan सर के दिल में डिफेक्ट आ चुका है।
तेरे को यही बताने के लिए कॉल की थी कि तेरे फ्रैंकलिन भैया अब नहीं रहे। फ्रैंकलिन भैया उठ जा, फ्रैंकलिन भैया आप मुझे छोड़ के नहीं जा सकते हो।
अरे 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 भाई साहब प्लीज कोई काम दे दो मेरे को। अरे भाई साहब आप प्लीज काम दे दो।
अरे चले जाओ यहाँ से।
अरे भाई साहब कोई तो काम दे दो यार मुझे।
अरे निकल जाए यहाँ से, एक्सीडेंट करवाएगा।
अरे भाई साहब आप कोई काम दे दो मुझे, कुछ काम है मेरे लिए।
अरे जाते लिए कोई काम नहीं है, निकल यहाँ से।
आप कुछ दे दो यार मेरे को, अपने भाई को खाना खिलाना है प्लीज यार, प्लीज आप तो कुछ दे दो यार, प्लीज यार काम दे दो यार, मैं काम करूंगा यार, मैं काम कर दूंगा आपके लिए, मैं आपकी गाड़ी साफ कर दूंगा यार। आप
यार गाइस देखो कोई भी नहीं सुन रहा है यार इस गरीब की। यार मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, शिनचैन को खाना देना है यार, बहुत दिनों से उसने कुछ खाना नहीं खाया है। अरे भाई साहब आप कुछ काम दे दो यार।
अरे निकल जाए यहाँ से, हमें तो कुछ काम नहीं मिल रहा, तेरे को हम दे दें।
यार इनसे मांगता हूँ यार, शिनचैन बहुत ज्यादा भूखा होगा गाइस, बहुत ज्यादा भूखा है शिनचैन। अरे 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 सर मेरे को कुछ काम दे दो यार।
अरे कोई काम नहीं है हमारे पास।
अरे सर जी प्लीज यार कोई काम दे दो यार मेरे को यार, अपने भाई को खाना खिलाना है, मेरे पास कुछ पैसे नहीं है, मेरे भाई ने दो दिन से खाना नहीं खाया है। अरे सर मार क्यों रहे हो?
अरे बोला ना निकल जाए यहाँ से।
अरे यार मत करो ना यार। गाइस देख सकते हो ये कितनी बेरहम दुनिया है, यहाँ पर कोई मेरी नहीं सुन रहा है यार, प्लीज कोई सुन लो यार। शिनचैन भूखा है मेरा भाई यार, भूखा है, वो मर जाएगा, वो बहुत दिनों से भूखा है वो। भाई साहब आपको प्लीज कुछ काम दे दो यार।
अरे अभी तो तू मिला था, मैंने बोला ना निकल जाए यहाँ से।
अरे भाई साहब गाली क्यों दे रहे हो यार? अरे भाई साहब प्लीज यार कुछ काम दे दो। अरे भाई साहब ठोक क्यों रहे हो यार? गाइस देख सकते हो वैसे ही मैं यार इतना परेशान हो रखा हूँ और ये लोग मेरे को मारे जा रहे मारे जा रहे, कोई यार दो रोटी भी नहीं दे सकता है। कैसे लोग हैं यार, इतनी बेरहम दुनिया कैसे हो सकती है ये? कोई यहाँ पे किसी को खाने के लिए नहीं पूछता कि कोई किस हालत में होगा, कौन कितना तंग होगा। अरे यार कोई क्यों भाग क्यों रहे हो यार, कुछ दे दो खाने को। अरे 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 भाई साहब भाई साहब।
अबे क्या है बे भिखारी?
अरे भाई साहब यार मेरे भाई ना बहुत दिनों से भूखा है, प्लीज यार ये वाली कॉफी दे दो, मैं अपने भाई को थोड़ी सी पिला दूंगा।
अरे निकल जाए यहाँ से, मैं तेरे को अपनी कॉफी क्यों दूं?
अरे भाई साहब प्लीज दे दो यार, बहुत ज्यादा गरीबी आ चुकी है, मेरा भाई बहुत दिनों से भूखा है यार, उसने कुछ नहीं खाया, वो मर जाएगा बड़े बड़े। प्लीज भाई साहब मैं आपके पैर पड़ने को तैयार हूँ।
अरे ऐसा कर यार, मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, बारिश बंद हो जान दे, बारिश बंद हो जाएगी ना तो देख ये वो लाल गाड़ी खड़ी है ना, ये मेरी गाड़ी है, इसको सब चमका दियो।
अरे thank you भाई साहब, मैं चमका दूंगा, पूरी चमका दूंगा। भाई साहब अब बारिश बंद हो चुकी है, मैं आपकी गाड़ी साफ कर देता हूँ।
अरे हाँ कर दे कर दे।
अरे हाँ भाई साहब मैं साफ कर देता हूँ।
अरे भाई साहब मैंने अब आपकी गाड़ी साफ कर दी है, प्लीज आप कुछ मेरे को पैसे दे दो, मैं अपने भाई को खाना खरीद के खिला दूंगा।
ले ये रे पैसे, इस पैसे का ना तू खिला लियो अपने भाई को खाना।
लेकिन भाई साहब ये तो बहुत ही कम है।
अरे तो तूने गाड़ी तो साफ करी है।
अरे भाई साहब कोई बात नहीं, इससे काम चल जाएगा, कम से कम एक का तो पेट भर ही सकता है। गाइस चलो कुछ तो कमाई हुई, चलो यार इसमें मैं एक ही जन का खरीद सकता हूँ, यार मैं शिनचैन को खरीद के खिला देता हूँ। अरे यार क्यों मार रहे हो यार, वैसी गरीबी हो रही है।
अरे तो तू क्यों आ रहा है इधर मरने के लिए भिखारी इंसान?
अरे यार क्यों करते हैं लोग ऐसा, पता नहीं क्यों, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है। जल्दी से मैं शिनचैन के पास पहुंचता हूँ खाना लेकर के। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैं ट्वेंटी फोर सेवन से शिनचैन के लिए कुछ ले तो लिया। मैं चलता हूँ शिनचैन के पास। शिनचैन मेरा वेट कर रहा होगा, बेचारा भूखा हो रखा होगा, वो तो बहुत ज़्यादा ही भूखा है वो तो। तो गाइस देख सकते हो यार मैं पहुंच चुका हूँ। गाइस मैं देखो इस इलाके में रह रहा हूँ, यहाँ पर देखो और भी गरीब लोग हैं। ये देखो गाइस यहाँ पे सारे के सारे गरीब लोग हैं, यहाँ पे सारे के सारे लोग तंगी में रहते हैं।
अरे फ्रैंकलिन बेटा कुछ खाने को लाई हो क्या?
अरे आंटी जी सॉरी, मैं शिनचैन के लिए लेकर आया हूँ, मैंने भी कुछ नहीं खाया तब से।
अरे बेटा कोई बात नहीं यार, शिनचैन को दो, वो जब से भूखा है।
तो यार देख सकते हो गाइस शिनचैन कहाँ पर है यार? शिनचैन, अरे शिनचैन, शिनचैन मिल गया गाइस, ये रहा शिनचैन। अरे शिनचैन, ओह शिट गाइस ये तो लेटा हुआ है। शिनचैन, फ्रैंकलिन भैया कुछ खाने को लाए हो क्या? अरे शिनचैन भाई आजा, मैं तेरे लिए कुछ खाने को लेकर आया हूँ। शिनचैन देख मैं तेरे लिए बर्गर्स लेकर आया हूँ, कोल्ड ड्रिंक भी है इसमें। फ्रैंकलिन भैया सच? अबे हाँ शिनचैन देख तेरे सामने तो रखा हुआ है।
अरे फ्रैंकलिन भैया लेकिन आपने कुछ क्यों नहीं खाया?
शिनचैन भाई तू मेरी आवाज देख रहा है कितनी कड़क है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया आपकी आवाज में पहले से बहुत ज्यादा दम आ चुका है।
अरे हाँ शिनचैन यार इसलिए तो दम आया भाई यार, मैं कुछ खाकर ही आया हूँ।
फ्रैंकलिन भैया आपको कोई जॉब नहीं मिली क्या?
अरे शिनचैन भाई यार जॉब तो, लेकिन यार शिनचैन ऐसी काम मिल जाए तो शिनचैन हमारा खाने का बंदोबस्त बनता रहेगा।
फ्रैंकलिन भैया हाँ आप सही कह रहे हो।
तो शिनचैन चल तू खा ले इसको, मैं चलता हूँ यार।
कहाँ जा रहे हो?
अबे शिनचैन यार रात के खाने के लिए भी तो जुगाड़ करना पड़ेगा।
हाँ फ्रैंकलिन भैया सही कह रहे हो।
हाँ तो शिनचैन मैं जाता हूँ यार, मैं आऊंगा थोड़ी देर में।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया आ जाना।
शिनचैन खा लियो भाई।
हाँ मैं खा लूंगा, आप जाओ।
गाइस चलो यार चलते हैं यार। गाइस मेरे को शिनचैन के सामने झूठ बोलना पड़ा, नहीं तो वो ना खाना नहीं खाता, वो खाना नहीं खाता और आधा खाना मुझे दे देता और जिससे उसका पेट नहीं भरता। गाइस मैं तो कुछ भी करके खा लूंगा, लेकिन शिनचैन का पेट पूरा भरना चाहिए, बेचारा दो दिन से भूखा है वो। गाइस चलो यार मैं किसी से काम मांगता हूँ यार, मेरे को कुछ काम मिल जाए तो ज्यादा अच्छा हो जाएगा। अरे अरे ये ट्वेंटी फोर सेवन है, यहाँ पे तो ट्वेंटी फोर सेवन के ओनर खड़े हुए हैं। अरे सर सर सर, अरे सर मुझे कुछ काम दे दो, मैं बहुत दिनों से बहुत भूखा हूँ यार, प्लीज सर कुछ काम दे दो अपने ट्वेंटी फोर सेवन में।
अरे क्या है? अरे ओ यहाँ पे सब कुछ ऑटोमेटिक है यहाँ।
अरे सर प्लीज यार मैं यहाँ पे पोछा लगाने को तैयार हूँ।
अरे पोछा लगाने के लिए मैंने अपने भतीजे को रखा हुआ है।
अरे सर प्लीज यार कुछ काम दे दो, मेरा भाई भी बहुत दिनों से भूखा है, मैं भी बहुत भूखा हूँ, प्लीज कुछ काम दे दो यार, बहुत ज्यादा तकलीफ आ रही है। मैं देखो आपके यहाँ से सामान भी लेकर गया था।
अबे तो तू सामान लेकर गया तो क्या मेरे ऊपर आसान कर रहा है? ऐसे तो कितने सारे लोग आते हैं।
अरे सर प्लीज कुछ करवा दो ना।
अरे तू मानेगा नहीं ना, सिक्योरिटी को बुलाऊं?
अरे नहीं नहीं सर, वैसे ही मैं बहुत मारा हूँ, किस्मत का मत मारो यार और ज्यादा ही। यार ये दुनिया कैसी हो गई है।
और फ्रैंकलिन ऐसी दर दर की ठोकरें खाता रहा और उसको किसी ने काम नहीं दिया। फ्रैंकलिन अपनी जिंदगी से बहुत ज्यादा परेशान हो चुका था। फ्रैंकलिन को तो कभी ऐसा मन करता था कि वो इस दुनिया से चले जाए, लेकिन उसे फिर शिनचैन का चेहरा याद आ जाता था। आखिर में एक नेक बंदा फ्रैंकलिन को मिला।
यार ये कैसी बेरहम दुनिया है, कोई मेरे को काम देने को तैयार नहीं हो रहा। मैं क्या करूँ यार, काम करने को तैयार हूँ पर मेरे को कोई काम ही नहीं देता। अरे अरे मुझे लग रहा है ये यहाँ के ओनर हैं। अरे सर, अरे सर मुझे कुछ काम दे दो, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, मैंने बहुत दिनों से कुछ नहीं खाया है।
अरे क्या है? अरे यहाँ पे कुछ काम नहीं है।
अरे सर प्लीज यार कुछ तो काम पे रख दो, मैं यहाँ पे आपकी गाड़ियाँ साफ कर दूंगा।
अरे यहाँ पे सब कुछ ऑटोमेटिक है।
यार मैं बहुत ज्यादा गरीब हूँ, आपकी बहुत मेहरबानी होगी, मैं आपके पैर पड़ता हूँ, प्लीज मेरा काम दे दो, प्लीज सर, प्लीज सर। मेरा छोटा भाई भी है, मुझे उसे स्कूल भी पढ़ाई भी करवानी है।
अच्छा तेरी परेशानी है ना, मैं इसलिए तेरे को काम दे रहा हूँ।
अरे सर आप तो बहुत अच्छे हो सर।
अच्छा तो चल मेरे साथ।
अरे हाँ सर मैं चलने को तैयार हूँ।
देख वैसे तो आज ऑफ डे है पूरे दिन का।
अरे हाँ सर वो तो मुझे पता है संडे है।
अरे हाँ तो आज कुछ काम भी नहीं और वैसे भी मेरी वर्कशॉप आज बंद है। तो देख यहाँ पर देख सारा काम ऑटोमेटिक होता है, पूरा काम देख ले अच्छे से, पूरा काम अच्छे से जांच ले।
अरे हाँ सर मैं देख रहा हूँ पूरा अच्छे से।
अरे हाँ तो देख यहाँ पर आकर के जल्दी आ जल्दी।
अरे हाँ सर मैं आ रहा हूँ, भाग करके आ रहा हूँ।
देख यहाँ पे देख गाड़ियों की एंट्री होती है यहाँ से। देख तू यहाँ पर खड़ा रही हो, यहाँ पे जितनी भी गाड़ी आएंगी ना सबकी रिपोर्ट मेरे को चाहिए।
अरे हाँ सर अब ये काम हो जाएगा।
और तेरे को मैं पूरे महीने के पांच हजार रुपए दूंगा।
अरे सर पाँच हजार तो बहुत कम है।
देख मैं तेरे पे तरस खा के देख तो मैं तेरे को जॉब दे रहा हूँ।
अरे नहीं नहीं सर मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ, आप बताओ आप आगे।
तो कल से आ जा फिर काम करने के लिए यहाँ पर, और आ जाइयो और, और थोड़ा हुलिया ठीक करके आइयो, कपड़े ढंग के पहन कर आइयो।
सर मेरे पे इसके अलावा तो कोई कपड़े भी नहीं है।
अरे वो मैं कुछ नहीं जानता।
अरे सर प्लीज कुछ कर दो, मैं तो बहुत ज्यादा ही गरीब हूँ, मैं समझ लो मैं सड़क पे रह करके खाना खाता हूँ। सर मेरे को यार अपने भाई को स्कूल पढ़ाना है, प्लीज यार सर कुछ करवा दो।
तो ऐसा कर, मैं तेरी सैलरी में से हजार रुपए काट देता हूँ, वो पैसे मैं तेरे को अभी दे दूंगा और अभी जाकर के कपड़े खरीद ले।
अरे सर वैसी सैलरी बहुत कम है और आप और काट लोगे उसमें से।
मैं कुछ नहीं जानता, मैं तेरे को अभी एक हजार रुपए दे रहा हूँ, उसका काम कर।
तो ठीक है सर मैं कल से आ जाऊंगा।
अरे हाँ।
तो गाइस जल्दी से मैं शिनचैन के पास पहुंचता हूँ, शिनचैन को एक खुशखबरी देता हूँ कि यार तेरे भाई की जॉब लग चुकी है। शिनचैन शिनचैन। हाँ फ्रैंकलिन भैया। अबे शिनचैन तू एक जगह पे क्यों नहीं रहता, तू यहाँ पर क्या कर रहा है? फ्रैंकलिन भैया मैं यहाँ पे कुछ ढूंढ रहा था। अरे यार शिनचैन यार हमारी किस्मत में कुछ नहीं है यार। फ्रैंकलिन भैया कुछ खाना मिल रहा है क्या रात के लिए? अरे शिनचैन रात के खाने की चिंता मत कर यार। क्यों क्या हो गया? अरे शिनचैन तेरे भाई की जॉब लग चुकी है। क्या सच? अब शिनचैन मैं तेरे को पढ़ाई लिखाई करवा सकता हूँ। शिनचैन भाई यार देख मेरे को ना यार कपड़े खरीदने पड़ेंगे, सॉरी भाई मैं तेरे को नहीं दिला पाऊंगा। अरे फ्रैंकलिन भैया कोई बात नहीं, आपने मेरे को अभी तो दिलाए थे, मैं तो यार फिर भी पहन लेता हूँ, आप तो बिल्कुल भी नहीं पहनते हो। प्लीज फ्रैंकलिन भैया आप खरीद लो। अरे हाँ शिनचैन मैं तो खरीदना भी नहीं चाहता था, लेकिन यार जो मालिक है जिन्होंने मुझे जॉब पे रखा है उनको चाहिए कि मैं उनके यहाँ ढंग के कपड़े पहन करके काम करूँ। अरे फ्रैंकलिन भैया सब ऐसे ही करते हैं। फ्रैंकलिन भैया कोई बात नहीं, आप कपड़े खरीदने चले जाओ। अरे हाँ शिनचैन भाई मैं कपड़े खरीदने जाता हूँ और मैं कल से ना जॉब पर जाऊंगा।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया कोई बात नहीं, आप जॉब पर जाना अच्छे से।
अरे हाँ शिनचैन, शिनचैन मैं अभी जाता हूँ यार, ठीक है मैं कपड़े लेकर के आता हूँ।
ओ फ्रैंकलिन भैया ठीक है।
गाइस चलो मैं चलता हूँ यार, मैं पहले कपड़े ले लेता हूँ, फिर मैं ना यार कपड़े खरीदने के बाद ना मैं शिनचैन के ना स्कूल के लिए बात करने के लिए जाऊंगा। तो गाइस देख सकते हो ना वैसे हम पे कितनी ज़्यादा गरीबी आ चुकी है, लेकिन यार शिनचैन की पढ़ाई सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं भूखा रह लूंगा लेकिन यार शिनचैन की पढ़ाई इंपॉर्टेंट है। बच्चे का फिर दिमाग उधर उधर भटकने लग जाता है। मैं नहीं चाहता कि शिनचैन का दिमाग भटके, मैं शिनचैन को पढ़ाना लिखाना चाहता हूँ, कुछ बड़ा आदमी बनाना चाहता हूँ। तो गाइस आपको भी पता है ना यार बच्चों को पढ़ाना लिखाना तो यार बहुत ज़रूरी है। गाइस अगर आप एग्री करते हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। गाइस मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, क्या पता गाइस आपके सब्सक्राइब करने से मेरी परेशानी ठीक हो जाए। तो गाइस देख सकते हो यार मैंने कपड़े खरीद चुके हैं। गाइस आप बताना कमेंट करके कि मैं कैसा लग रहा हूँ इस आउटफिट में। गाइस मैं लग रहा हूँ ना पूरा ऑफिस वाला। गाइस बहुत दिनों बाद मुझे ये कपड़े पहनने को मिले हैं। गाइस मेरे को तो लगा था यार ये सपना ही रह जाएगा मेरा बन करके। गाइस अगर मेरी माँ होती ना इतने में मेरी आरती उतारने लग जाती। लेकिन गाइस चलो यार मैं शिनचैन से ही जा करके पूछता हूँ ना गाइस शिनचैन को कैसे लगा मेरे कपड़े। शिनचैन को दिखाता हूँ मैं, शिनचैन भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा क्योंकि उसने भी मुझे कब से ऐसे नहीं देखा। छोटी मोटी नौकरी है लेकिन कोई बात नहीं गाइस, अपना गुजर बसर कर सकता हूँ मैं और शिनचैन को पढ़ाई लिखाई करवा सकता हूँ। गाइस पहले मैं सबसे पहले जाता हूँ शिनचैन के स्कूल के लिए बात करने के लिए। अरे मैं बहुत दिनों से देख रहा हूँ ये गाड़ी यहाँ पर ही खड़ी हुई है यार, मैं क्या करूँ यार, मेरे को ना वहाँ तक जाना है, तो मैं क्या गाड़ी ले लूँ क्या यार? वैसे तो यार ये गलत काम हो जाएगा गाड़ी चोरी करना, लेकिन यार मैं क्या करूँ यार, मुझे उधर तक जाना है, मैं टैक्सी में पैसे खर्च नहीं कर सकता। गाइस ये बहुत दिनों से गाड़ी ऐसी खड़ी हुई है, मुझे लग रहा है किसी अमीर इंसान की है, वो ऐसी छोड़कर चले गया है। यार ऐसा करता हूँ मैं, कोई देखे ना, मैं शांति से इसको ना चोरी करके ले जाता हूँ और मैं ना यहाँ पर वापस खड़ी कर जाऊँगा। गाइस मेरी नीयत बिल्कुल साफ है गाइस, ये मत सोचना कि फ्रैंकलिन चोरी कर रहा है। गाइस मैं यहाँ पर गाड़ी खड़ी करके चले जाऊँगा। तो गाइस यहाँ पर ही जगह है, मैं यहाँ से एंटर कर लेता हूँ। अरे नहीं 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 अब मत ठोक यार, प्लीज़ मत ठोक यार। गाइस मैं यहाँ पर पार्क कर देता हूँ पहले। सो गाइस देख सकते हो यार मैंने केयरफुली यहाँ पे पार्क कर दिया और मैं चलता हूँ और मैं जा कर के बात करता हूँ। गाइस बहुत ज़्यादा परेशानी आ चुकी है यार, यार चाहे मैं दो तीन दिन भूखा रह लूँगा लेकिन यार शिनचैन की पढ़ाई नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि यार बच्चों की पढ़ाई हो जानी चाहिए और यार नहीं तो अच्छा भैया साबित नहीं हो पाऊंगा शिनचैन के लिए। शिनचैन मेरे को बहुत प्यार करता है और मैं शिनचैन के साथ ऐसा नहीं करूंगा। अरे सर मेरे को यहाँ पे ना अपने भाई का एडमिशन करवाना है।
अरे कितने साल का है वो?
अरे सर वो पाँच साल का बच्चा है।
अरे तो ये जो सर खड़े हैं ना उनसे बात कर लो।
Thank you officer, thank you. अरे सर आप नर्सरी एल के जी के बच्चों को पढ़ाते हो क्या?
अरे हाँ मैं ही टीचर हूँ उनका। बोलो क्या बात करनी है?
सर मुझे अपने भाई का ना एडमिशन करवाना था।
अरे कोई बात नहीं, एडमिशन करवा लो और एडमिशन फीस यहाँ पे जमा कर दो। और कल से अपने भाई को स्कूल छोड़ जाना, मैं ही पढ़ाऊंगा उन्हें।
सर आप मुझे फीस बता दो।
भाई साहब फीस तो दो हजार महीने है।
दो हजार महीने? सर ये तो बहुत ज्यादा हो जाएगी सर, मैं बहुत ही ज्यादा गरीब हूँ।
अरे तुमने कपड़े तो बड़े अच्छे पहन रखे हैं, तुम कहाँ से गरीब हो गए?
अरे यार अब मैं इनको क्या बताऊँ यार।
अरे नहीं सर मैं देने को तैयार हूँ, मैं दो हजार दे दूंगा। तो ठीक है कल से अपने छोटे भाई को स्कूल भेज देना, मैं ही पढ़ाऊंगा उसे।
Okay thank you sir. तो गाइस देखा ना यार आज मेरे को बहुत ज्यादा खुशी मिल रही है क्योंकि यार मुझे जॉब भी मिल चुकी है और मैंने शिनचैन के स्कूल की भी बात कर ली है। मैं यार इतना कैपेबल हो चुका हूँ कि मैं शिनचैन को पढ़ाई करवा सकता हूँ।
तो गाइस जल्दी से मैं चलता हूँ, शिनचैन को खुशखबरी दे। गाइस मैं पहुंच चुका हूँ और मैंने यहाँ से ही गाड़ी उठाई थी, तो मैं यहाँ गाइस मैं यहाँ पर ही पार्क कर देता हूँ, शिनचैन के पास चलता हूँ। अरे ठुक मत ठुक मत यार, ठुक मत, किसी और की गाड़ी है। तो गाइस मैं शिनचैन के पास पहुंच चुका हूँ और शिनचैन से जाकर के मैं बात करता हूँ। अरे शिनचैन, अरे शिनचैन पहचाना नहीं क्या?
अरे कौन हो आप?
फ्रैंकलिन भैया तेरा।
ओ, फ्रैंकलिन भैया आप तो बिल्कुल ही पहचान में नहीं आ रहे हो। फ्रैंकलिन भैया आप बहुत ज्यादा स्मार्ट लग रहे हो,
है ना शिनचैन भाई? यार बहुत दिनों बाद ये कपड़े नसीब हुए मेरे को।
ओ, फ्रैंकलिन भैया बहुत ज्यादा स्मार्ट लग रही है, मतलब आपकी कुछ अच्छी जॉब लगी है।
अरे हाँ शिनचैन यार बहुत अच्छी जॉब लगी है मेरी।
अरे फ्रैंकलिन भैया मतलब आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना मेरे को स्कूल में पढ़ाने को?
शिनचैन भाई मैं बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा हूँ, चिंता मत कर यार, मैं तेरे को अच्छे से पढ़ाऊंगा।
ठीक है फ्रैंकलिन भैया, फिर मैं स्कूल जाने को तैयार हूँ।
अरे हाँ शिनचैन, और मैंने ना तेरी बात भी कर दी और मैं फीस भी जमा करके आया हूँ, कल से तेरे को स्कूल जाना पड़ेगा, ठीक है?
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया ठीक है।
शिनचैन मेरा जो बॉस है ना वो मेरे को थोड़ी देर के लिए अपनी गाड़ी दे देगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया हम गाड़ी से जाएंगे।
अरे हाँ शिनचैन भाई हम गाड़ी से जाएंगे। शिनचैन कल तैयार हो जाइयो और चलेंगे, ठीक है?
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया ठीक है। फ्रैंकलिन भैया आप इतने परेशान होने के बाद भी मेरी पढ़ाई के बारे में सोच रहे हो।
अरे हाँ शिनचैन यार सोचना तो पड़ता है यार, तू मेरा छोटा भाई है यार।
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं जब बड़ा हो जाऊंगा ना, पढ़ लिख कर मैं बड़ा आदमी बनूंगा फ्रैंकलिन भैया, मैं बहुत ज्यादा पैसे कमाऊंगा फिर।
अरे शिनचैन भाई फिर तो मैं तो राजकुमार बन के रहूंगा यार।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं आपको पूरा राजा बना के रखूंगा।
तू पढ़ाई लिखाई करिए और बड़ा आदमी बनी हो।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं बड़ा आदमी बनूंगा।
अरे हाँ शिनचैन चल। शिनचैन भाई देख यार शाम होने को आई है और शिनचैन अभी थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा। चल यार शिनचैन जो मैं खाने को लेकर आया हूँ हम खा पी करके सो जाते हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया सो जाते हैं।
तो गाइस मेरे को ना शिनचैन से झूठ बोलना पड़ा कि यार मेरे को ज्यादा बड़ी जॉब मिली है, क्योंकि अगर मैं उसे ये नहीं बोलता तो यार शिनचैन स्कूल जाने को तैयार नहीं होता।
हाँ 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 तो गाइस सुबह हो चुकी है, तो यार आज मेरा पहला दिन होगा काम करने का। तो गाइस मैं पहले ना शिनचैन को उठा देता हूँ, ये शिनचैन जाएगा यार, मैं इसको स्कूल छोड़ करके आऊंगा। शिनचैन ये सोफे पे बैठकर देखो कितना आराम फरमा रहा है। शिनचैन को यार मैं अच्छी जिंदगी देना चाहता हूँ। अभी तो यार हम ऐसी जगह जी रहे हैं, लेकिन यार शिनचैन को मैं ज़रूर अच्छी जिंदगी दूंगा। अरे शिनचैन उठ जा।
अरे फ्रैंकलिन भैया, अरे फ्रैंकलिन भैया तंग मत करो।
अरे शिनचैन भाई उठ जा यार, स्कूल भी तो जाना है।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया जब आप आओगे ना यार मेरे को छोड़ने के लिए तब तक मैं आपको तैयार मिलूंगा। अभी मेरे को सोने दो।
इसके बड़े ड्रामे हैं गाइस, देख रहे हो ना कितने ड्रामे करता है ये।
अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज सोने दो।
अरे सो जा, चल सो जा, लेकिन जब तक मैं आऊँ ना तब तक उठा मिलियो मेरे को।
हाँ फ्रैंकलिन भैया।
तो गाइस शिनचैन का स्कूल होता है साढ़े आठ बजे का और गाइस अभी बज रहे हैं साढ़े छः। तो गाइस मेरे को अभी वर्कशॉप पे मेरे को ही जाना पड़ेगा। तो यार जब तक शिनचैन अपनी नींद भी पूरी करके तैयार हो जाएगा मैं जाता हूँ, और मेरा आज पहला दिन है। गाइस इस कपड़ों में थोड़ी सी महक भी आने लग गई है क्योंकि गाइस नहाने के लिए भी कुछ पानी वानी का कुछ जुगाड़ नहीं है। तो गाइस पहले मैं अपनी वर्कशॉप पे जाता हूँ। अरे फ्रैंकलिन तुम आ गए। सर आपने जैसा बोला था ना मैंने वैसे ही कपड़े खरीदे हैं। अरे फ्रैंकलिन अब तुम अच्छे लग रहे हो। फ्रैंकलिन सात बजे से यहाँ पे गाड़ी आना शुरू हो जाएगी, तुम अपना काम करो। हाँ बॉस मैं काम अपना ईमानदारी से करूंगा। चलो चलो कोई टाइम नहीं करेगा, कोई टाइम नहीं करेगा, कोई टाइम खोटी नहीं करेगा, जल्दी जल्दी अपनी गाड़ी ले जाते जाओ, ले जाते जाओ। यार यहाँ पे तो बहुत ज्यादा ही गाड़ी आ चुकी है, मतलब यार यहाँ पे धंधा बहुत अच्छा चलता है।
और ऐसे ही फ्रैंकलिन अपना काम ईमानदारी से करता रहा।
अरे फ्रैंकलिन काम हो गया?
अरे सर सुबह जितनी भी गाड़ियां आई थी ना मैंने सबका काम कर चुका है, और सर मैंने सबका रिकॉर्ड उस फाइल में लिख चुका है।
अरे फ्रैंकलिन तुम तो पहले दिन ही बहुत अच्छा काम किया तुमने।
सर मेरे को एक बात पूछनी थी।
अरे बोलो।
मुझे ना अपने भाई को स्कूल छोड़कर आना है, तो सर यहाँ पर किसी कस्टमर की कार मिल सकती है क्या मुझे थोड़ी देर के लिए? सर मैं ठोकूंगा नहीं उसको सर, प्रॉमिस।
अरे फ्रैंकलिन मैं तुम्हारा काम देख करके खुश हुआ, तुम ले जा सकते हो।
क्या सर? सर
अरे हाँ तुम ले जा सकते हो, ये जो रेड वाली घड़ी है तुम इसको ले जाओ।
तो गाइस देखा ना यार मेरे बॉस कितने ज़्यादा अच्छे हैं यार, ऐसे नेक इंसान कम ही मिलते हैं। तो गाइस चलो मैं चलता हूँ शिनचैन के पास और मैं यार उसको जाता हूँ और देखता हूँ यार ये तैयार हुआ नहीं हुआ, ड्रामे कहीं तो नहीं कर रहा होगा यार। मुझे लग रहा है कि हमारे अच्छे दिन जल्दी आने वाले हैं। गाइस मैं यहाँ पे गाड़ी खड़ी कर देता हूँ, शिनचैन के पास जाता हूँ, उठाए नहीं उठाए। अबे शिनचैन कहाँ पर है?
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं इधर हूँ।
अच्छा मतलब सोनी, अरे कहाँ से आ रहा है भाई तू?
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं गया था यार तैयार होने के लिए।
अच्छा बेटे प्रेशर लग गया था तेरे को, तो शिनचैन चलिए मैं तेरे को स्कूल छोड़ करके आता हूँ।
कुछ ऐसा ही समझ लो। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया चलो चलो।
हाँ शिनचैन जल्दी आ जा, मैं गाड़ी भी तैयार कर ली है।
अरे फ्रैंकलिन भैया मजा आएगा, गाड़ी से चलेंगे।
अरे हाँ शिनचैन भाई आ जा तू, गाड़ी से चलेंगे।
मैं यार फ्रैंकलिन भैया पढ़ाई लिखाई करके ना बहुत ही बड़ा आदमी बनूंगा।
हाँ शिनचैन तू बड़ा बनते रहियो यार, बाकी मैं तेरे को स्कूल छोड़ता हूँ और अच्छे से मन लगा कर पढ़ाई करना भाई।
हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं अच्छे से पढ़ाई करूंगा। फ्रैंक
शिनचैन चल भाई तेरा स्कूल आ चुका है।
फ्रैंकलिन भैया मुझे डर लग रहा है।
अरे शिनचैन डरने की क्या बात है यार, देख यार तेरी जैसे और भी तो बच्चे हैं यहाँ पर।
अरे फ्रैंकलिन भैया मुझे फिर भी डर लग रहा है फ्रैंकलिन भैया।
अरे शिनचैन भाई होता है यार, तू पहली बार स्कूल आ रहा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया आप भी चलो मेरे साथ पढ़ाई कर लेना।
अरे नहीं शिनचैन भाई मैं कैसे चल सकता हूँ? शिनचैन मेरे को यार काम भी तो करवाना है। शिनचैन यार घंटी भी बज चुकी है, अब जा यार।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं जा रहा हूँ।
ओके सो गाइस मैंने शिनचैन को छोड़ दिया और मैं जल्दी से जाता हूँ यार। शिनचैन वैसे रो रहा था यार एंड टाइम पे, मेरे को यार अच्छा नहीं लगा, लेकिन गाइस क्या कर सकते हैं, मेरे को छोड़ना पड़ा उसको। तो गाइस चलो मैं चलता हूँ और मैं यार अपने काम पे ध्यान देता हूँ।
तो फिर तुम इधर ही रहना, मैं अभी आती हूँ। अरे शिनचैन बेबी कहाँ पर है यार, वो भूखे होंगे, मैं उनको कुछ खिला देती हूँ, मैं जल्दी से पहुँचती हूँ उनके पास। अरे शिनचैन बेबी, शिनचैन बेबी।
हाँ मोहतरमा बोलो।
अरे शिनचैन बेबी आपको कुछ खाना खाना है क्या?
अरे नहीं यार कुछ खाना नहीं खाना यार, शाम को ना पार्टी है तो यार हमें उस पार्टी में जाना है ना, वहाँ पे एंजॉय करेंगे तो पेट भी तो खाली रहना चाहिए।
अरे तुम्हें अपने वो भैया को भी ले जाना पड़ेगा क्या, फ्रैंकलिन भैया को?
क्यों, फ्रैंकलिन भैया भी चलेंगे हमारे साथ?
अरे यार शिनचैन बेबी तुम समझ नहीं रहे हो। शिनचैन बेबी तुम्हें पता है ना हमारा स्टैंडर्ड कितना हाई है।
अरे हाँ वो तो है ही यार, बहुत ज्यादा हाई स्टैंडर्ड वाले हैं हम लोग।
और तुम्हारा जो बड़ा भाई है वो इतना गरीब जैसा दिखता है, उसकी वजह से हमारे स्टैंडर्ड डाउन हो जाता है।
अरे हाँ मोहतरमा वैसे तुम सही कह रही हो, मैंने तो कभी ये सोचा ही नहीं।
ये ऐसा करो यार उन्हें घर से निकाल दो प्लीज बेबी।
अरे मोहतरमा मैं नहीं निकाल सकता उनको।
अरे बेबी फिर मैं तुम्हें छोड़ के चली जाऊंगी।
अरे यार मोहतरमा तुम कैसी बात कर रही हो यार, सबसे आगे हो तुम मेरे लिए।
तो अपने घर से भाई को भेजो।
अरे हाँ मैं भेजता हूँ, मैं उनसे मिल करके आता हूँ, मैं उनको बोलता हूँ कि यार यहाँ से चले जाओ अब।
अरे यार ये फ्रैंकलिन भैया दिख भी तो नहीं रहे हैं यार, इतने बड़े वाले घर पे आए हो, मेरा इतना स्टैंडर्ड बढ़ चुका है, मेरा स्टैंडर्ड भी डाउन करते हैं ये। अरे फ्रैंकलिन भैया, फ्रैंकलिन भैया एक बात सुनो।
<coughs> अरे हाँ शिनचैन, क्या हुआ?
अरे फ्रैंकलिन भैया एक काम करोगे?
अरे हाँ शिनचैन बेटा बोल।
अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज आप यहाँ से चले जाओ।
अरे शिनचैन भाई क्यों, मैंने ऐसा क्या कर दिया?
नहीं फ्रैंकलिन भैया, पर यार हमारे यहाँ इतने लोग आते हैं यार, हमारा इतना स्टैंडर्ड ऊपर है, हमारी यार सोसाइटी में इतना ज़्यादा नाम है। फ्रैंकलिन भैया आपको यहाँ से जाना पड़ेगा क्योंकि आपकी वजह से हमारा स्टैंडर्ड लो हो जाता है।
अच्छा शिनचैन भाई तेरा स्टैंडर्ड लो हो जाता है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया।
अब शिनचैन भाई मैं जाऊंगा तो कहाँ जाऊंगा?
अरे फ्रैंकलिन भैया आप कहीं पर भी जाओ, अपना सामान उठाओ और यहाँ से निकलो। अरे यार आपने कुछ गुनाह नहीं किया, आप बस मेरे परिवार को तोड़ने की कोशिश कर रहे हो।
अरे शिनचैन मैं कहाँ से तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ? <coughs> शिनचैन मैं तो यार वैसे ही यार बुढ़ा होते जा रहा हूँ, अपने फ्रैंकलिन भैया को ऐसे मत छोड़।
अरे फ्रैंकलिन भैया जाओ यार जल्दी से यार, हमारे गेस्ट आने वाले हैं।
अच्छा शिनचैन तेरे को ऐसा लगता है कि मैं तुम्हारा स्टैंडर्ड गिराता हूँ तो यार मैं यहाँ से छोड़ के चले जाऊंगा तुम्हें।
अरे हाँ जाओ, बोरिया बस्तर उठाओ और निकलो यहाँ से।
ठीक है शिनचैन भाई मैं जाता हूँ यहाँ से। अच्छा तो शिनचैन भाई मैं चलता हूँ।
अरे हाँ जाओ।
अरे शिनचैन बेबी इनके बैग में कुछ हमारे घर के चोरी का सामान तो नहीं है?
अरे तुम कैसी बात कर रही हो फ्रैंकलिन भैया, आपको कोई हक नहीं है मेरी वाइफ से जबान लड़ाने का।
अच्छा शिनचैन भाई अब वो इम्पोर्टेंट हो गई। और हाँ और हाँ तुम्हें बैग की चिंता थी ना, तो इस बैग में कुछ नहीं है, सिर्फ मेरे एक जोड़ी कपड़े हैं।
अरे हाँ जाओ ना जाओ।
हाँ शिनचैन भाई अलविदा। तो गाइस देख सकते हो यार मेरे भाई ने मेरे को ही छोड़ दिया यार, ऐसा कोई करता है क्या यार? मैंने शिनचैन के लिए क्या कुछ नहीं किया, कहाँ जाऊंगा कहाँ रहूंगा इस बुढ़ी हालत में, मैं इतना बुढ़ा हो चुका हूँ यार। बच्चे अपने माँ बाप को ऐसे वृद्धाश्रम में छोड़ देते थे और ऐसे ही आज मेरे छोटे भाई ने मुझे छोड़ दिया। लेकिन यार उनकी खुशी है, अगर मैं उनका स्टैंडर्ड गिराता हूँ तो यार कोई बात नहीं, मैं यहाँ से चले जाऊंगा।
अरे मोहतरमा अब तो तुम खुश हो ना?
अरे हाँ शिनचैन बेबी मैं अब खुश हूँ।
अरे मोहतरमा चलो अब फिर पार्टी की तैयारी करो, हम पार्टी करेंगे। अरे अरे बेबी मेरे को कुछ हो रहा है।
क्या हो रहा है बेबी, क्या हो रहा है?
अरे बेबी मेरे सीने में दर्द हो रहा है बहुत ज्यादा ही।
अरे शिनचैन बेबी क्या हुआ? शिनचैन बेबी उठो उठो उठो।
अरे अरे मोहतरमा जल्दी से एम्बुलेंस को कॉल करो। मोहतरमा मेरे बहुत दर्द हो रहा है सीने में, मेरे बहुत ज्यादा दर्द होने लग गया, मोहतरमा जल्दी से बुलाओ।
अरे हाँ मैं अभी बुलाती हूँ एम्बुलेंस को, अभी बुलाती हूँ। अरे डॉक्टर साहब मेरे पति को कुछ होगा तो नहीं ना, वो ठीक हो जाएंगे ना?
अरे शिनचैन सर के दिल में डिफेक्ट आ चुका है, इनको नया हार्ट देना पड़ेगा।
यार पैसों की चिंता मत करो, मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पैसे दे दूंगी, आप जितना चाहोगे मैं उतना पैसा दे दूंगी, लेकिन यार आप जल्दी ठीक कर दो कोई।
अरे बहन जी ऐसा नहीं होता है, आजकल ह्यूमन पार्ट मिलने में बहुत मुश्किल होती है।
अरे यार आप प्लीज कैसे भी करके कुछ करो, मैं पैसे देने को तैयार हूँ।
अरे मैडम पैसे तो आप कितने भी दे देना, मैं ले भी लूंगा अच्छे से पैसे, लेकिन यार मैडम क्या करें, अब ह्यूमन बॉडी के पार्ट की बहुत ज्यादा किल्लत आ गई है। अरे मैडम अब उनकी जान ऐसी बच सकती है अगर उन्हें कोई हार्ट देता है तो, या तो आप अपना हार्ट दे दीजिए उन्हें, उनकी जान बच जाएगी।
अरे पर मैं नहीं जी पाऊंगी ना।
अरे हाँ मैडम आप नहीं जी पाओगे, लेकिन आपके शिनचैन सर जी पाएंगे अगर आपको इतना ही है तो।
लेकिन कुछ दिनों बाद शिनचैन का इलाज शुरू हो गया। किसी भले नेक इंसान ने आकर के शिनचैन को अपना दिल डोनेट कर दिया और शिनचैन अच्छे से ठीक होके घर आ गया।
बेबी देखो मैं ठीक हो गया।
हाँ बेबी मेरी तो जान निकली जा रही थी अगर आप ठीक नहीं होते तो।
अरे बेबी मुझे इतना बताओ कि मेरे को हार्ट किसने दिया?
अरे बेबी वो तो मुझे भी नहीं पता चला, डॉक्टर ने सिर्फ मेरे से पैसे ले लिए, लेकिन यार मुझे ये नहीं पता चला कि वो दिल दिया तो दिया किस बंदे ने। और उस बंदे ने डॉक्टर से ये भी बोला था कि पेशेंट को पता नहीं चलना चाहिए कि मैंने उसे दिल दिया है।
अरे ये किसकी कॉल आ रही है? हेलो।
अरे शिनचैन।
अरे हाँ कौन बोल रहे?
अरे शिनचैन मैंने सुना तुम्हारे में बहुत पैसे का घमंड आ गया है।
कौन बोल रहे हैं? तभी से बोलो। अरे शिनचैन चुपचाप से उस जगह पर आओ जहाँ पर तुम पहले रहा करते थे अपने फ्रैंकलिन भैया के साथ। क्या हो गया जल्दी बताओ ना। शिनचैन तुम आओ, तुम्हारे तो घमंड अब टूटेगा। अरे कौन है, मैं भी तो देखूं यार किसकी हिम्मत हो गई मेरे से इतनी बदतमीजी की बात करने से। यार मैं इतना अमीर हूँ पैसे वाला, और देखो यार मेरे से इतनी बदतमीजी से बात कर रहे हैं। अरे हाँ कौन है, कौन मेरे से बदतमीजी से बात कर रहा था? अरे शिनचैन। अरे हाँ तुम ही थे क्या? तुम मेरे को जानते नहीं हो? मैं जान गया, तेरी नीयत भी जान गया मैं, तेरी अकल भी जान गया मैं, तेरी बुद्धि सब कुछ जान गया कि तू कितनी बड़ा है। चाहे तू कितना भी पैसे से बड़े हो जाए लेकिन तू यार रहेगा गरीब का गरीब ही। क्यों ऐसा बोल रही हो मेरे को? आजा चल मैं तेरे को कुछ दिखाता हूँ। अरे अंकल कहाँ ले जा रहे हो? देख जरा इसको देख, ये कौन है? ये तो फ्रैंकलिन भैया है। अरे अरे यार फ्रैंकलिन भैया कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं? फ्रैंकलिन भैया प्लीज उठ जाओ। फ्रैंकलिन भैया की तो आंखें बंद है। फ्रैंकलिन भैया, फ्रैंकलिन भैया उठ जाओ यार, ऐसा मत करो। अरे अंकल क्या हुआ है मेरे फ्रैंकलिन भैया को?
लड़के, मैं तेरे को यही बताने के लिए कॉल की थी कि तेरे फ्रैंकलिन भैया अब नहीं रहे।
नहीं ऐसा नहीं हो सकता, नहीं ऐसा नहीं हो सकता यार। अंकल आप बोल दो कि आप झूठ बोल रहे हो।
अरे बच्चे तू कैसा है? देख मैं यहाँ से सामने से जा रहा था, मेरे को बदबू आ रही थी बॉडी की। बच्चे तू कैसा है भाई? पैसे आ गए तो तू क्या अपने भैया को भूल जाएगा?
मेरी गलती हो गई यार, फ्रैंकलिन भैया को नहीं छोड़ना चाहिए था अकेले।
अरे बेटा तेरे को ऐसा नहीं करना चाहिए था, पुराने लोगों को भूलना नहीं चाहिए अपने। यार तुम जिंदगी में कितना भी कामयाब हो जाओ लेकिन यार कभी भी पुराने लोगों को नहीं भूलना चाहिए जिन्होंने तुम्हारे बुरे वक्त में साथ थे।
अंकल गलती हो गई मेरी से बहुत बड़ी।
शिनचैन बेटा तूने बहुत ज्यादा बड़ी गलती कर दी है। देख तेरे भैया ने तेरे को अपना दिल निकाल के दे दिया है।
क्या?
हाँ इसने ही तेरे को अपना दिल निकाल करके दिया है।
यार ऐसा कैसे? न... मैं मेरे को बहुत पछतावा हो रहा है, मैंने फ्रैंकलिन भैया के साथ बहुत अत्याचार किया। फ्रैंकलिन भैया उठ जाओ ना, फ्रैंकलिन भैया आपका शिनचैन आया, फ्रैंकलिन भैया आपको वापस लेना आया, फ्रैंकलिन भैया उठ जाओ ना। फ्रैंकलिन भैया मैं बहुत ज्यादा पैसे कमाऊंगा फिर।
अरे शिनचैन भाई फिर तो मैं तो राजकुमार बन के रहूंगा यार।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं आपको पूरा राजा बना के रखूंगा। ऐसा नहीं हो सकता है, फ्रैंकलिन भैया क्यों चले गए? फ्रैंकलिन भैया उठ जाओ, फ्रैंकलिन भैया आप मुझे छोड़ के नहीं जा सकते हो।
अरे शिनचैन अब पछतावा करने से क्या होगा, तूने तो उनका साथ दिया नहीं और वो तेरे को पूरी जिंदगी भर तेरा साथ देते रहे।
यार ऐसा क्यों हुआ?
तूने उनका साथ छोड़ दिया पैसे के चक्कर में, लेकिन फ्रैंकलिन ने तब भी तेरे को अपना दिल निकाल के दिया।
बहुत ज्यादा पछतावा हो रहा है, मेरे फ्रैंकलिन भैया चले गए मुझे छोड़ करके। फ्रैंकलिन भैया वापस आ जाओ, फ्रैंकलिन भैया।
तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जो व्यक्ति तुम्हारे बुरे वक्त में तुम्हारे साथ होते हैं, कभी भी उनका साथ नहीं छोड़ना चाहिए। नए लोग तो आते रहते हैं, लेकिन जो तुम्हारे बुरा वक्त में साथ होता है वो ही एक सच्चा आदमी होता है। इसलिए जो तुम्हारा जो सच्चा साथी है उसकी कदर करो, उसका आदर करो, कभी भी उसको ऐसा मत छोड़ो। और समय के साथ लोग बदलते रहते हैं और जो लोग नहीं बदलते वो हीरे होते हैं, उनको जिंदगी में संभाल कर रखो। तो ऐसा ही कुछ शिनचैन के साथ हुआ। शिनचैन ने फ्रैंकलिन की कुछ कदर नहीं की। तो आपको अगर आज की वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और या अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, अपनी फैमिली में शेयर करो और अपने पेरेंट्स के साथ बैठ करके देखो, इससे आपको इंसानों की अहमियत पता चले। तब तक के लिए बाय। हम दूसरी वीडियो लेकर के फिर आएंगे और फिर मजे करेंगे और फिर धमाल मचाएंगे।